दोस्तों क्या आप भी अपने Xiaomi स्मार्टपॉन में कुछ से इस टाइप का in-display fingerprint animation apply करना चाते हो तो इस वीडियो को end तक देख लेना इस वीडियो में कोई भी third party app के बारे में बात नहीं करेंगे और इस वाले animation को create करने के लिए हम only एक Xiaomi theme का यूज़ करेंगे और काफी कमाल की theme देखने को मिल जाएगी जहाँ पर यह fingerprint animation काफी कमाल का work करता है और यहाँ पर effect भी आपको different type का देखने को मिल जाता है चलो आर वीडियो को start करते है तो अगर वीडियो पसंद आती है तो please like कर देना और चैनल पर पहले बार विज़िट के है तो subscribe करके bell notification को all पर set कर लेना चलो आर वीडियो को start करते है तो बात कर लेता है सब सब पहले इस इस theme के home screen से coffee कमाल के देखने को मिल जाती है जहाँ पर आपको different type का wallpaper देखने को मिल जाता है और यहाँ पर मैंने clock widget add कर रखी है और यह वाली clock widget मुझे इस वाली theme में देखने को मिलती है और जैसे आप इस theme को apply करोगे आपके सामने यह वाली clock widget open हो जाएगी बात करते है इस system icons and normal icons का look coffee कमाल का देखने को मिल जाता है और आप try जरूर करना और बात करें इस theme के notification panel के बारे में उसमें आपको ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिलता normal से देखने को मिल जाते है और यहाँ पर बात करें इस theme के setting way के बारे में तो setting way का look आपको normal सा देखने को मिल आप जैसे क्लिक करते हूं आपके सामने काफी कमाल का 3D लूग देखनी को मिल जाएगा, यह proper work भी करता है, अगर आपके smartphone में in display fingerprint होगा तो आप इसको try जरूर करना, अगर आपके smartphone में in display fingerprint scanner का support नहीं है तो भी आप try जरूर करना, and इस features को apply करने के लिए आप अपने smartphone में face log का use कर सकते हो and जैसे आप click करोगे आपके सामने काफी खमाल का look देखने को मिल जाएगा and यार देखने में भी अच्छा लगता है साथ ही आप एक different type की charging animation का भी support देखने को मिल जाएगा तो आपके एक बाट try जरूर करना अगर पसंद आई हो तो लाइक कर देना चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना